तो फाइनली फ्रेंड बॉलिवुड के किंग खान सहरू खान की फिल्म जवानने सिनेमा घरों में 18 दिन पूरे कंपलीट कर लिये हैं और आज फिल्म का 19 दिन सिनेमा घरों में चल रहा है और आज अपने 19 दिन यानी की वर्किंग डेपर भी ये फिल्म पूरी दुनिया में ह आपकी जानकारी के लिए हम आपको बताते चले की 18 दिनों में सहरू खान की फिल्म जवानने बॉक्स ओफिस पर इतिहास रच दिया है सहरू खान ने अब तक का सबसे बड़ा रिकोर्ड अपने नाम किया है जिहां फ्रेंड बॉलिवुड हो या साउथ हो आज तक ऐसा खान ने बॉक्स ओफिस पर तावर तोड कलेक्शन करके कई बड़े रिकोर्ड अपने नाम किये थे और एक हजार करोड से भी ज्यादा की कमाई करके पूरे वर्ड में इतिहास रचा था और जवान फिल्म अपने 18 दिनों में एक हजार करोड के क्लब में सामिल हो चुकी है तो सहरुख खान की एक साल में दो फिल्में एक हजार करोड की कमा चुकी हैं और सहरुख खान इकलोते ऐसे अभी नेता हैं जो आज तक बॉलिवुड या साउथ में कोई ऐसा नहीं कर पाया है जिसने एक साल के अंदर दो फिल्में एक हजार करोड की दी हो और दूसरा सब सबसे बड़ा रिकोर्ड एक और हुआ है कि सबसे फास्ट जो जवान फिल्म ने एक हजार करोड किये हैं वहीं चौथे नमबर पर आ चुकी है फिल्म जवान क्योंकि बाहू बली टू फिल्म ने दस दिनों में एक हजार करोड रुपए की कमाई कर ली थी त्रिपल आर फिल् इक हजार करोड करने में कामयाब रही है तो सारुक खान के नाम ये दो सबसे बड़े रिकोर्ड हैं लेकिन फिलाल इस वीडियो में हम आप से बात करने वाले हैं फिल्म जवान अपने पहले 18 दिनों में टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही और आज नीश्वे दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है तो फ्रेंड बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान सारुक खान को एक बहतरी नभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल क तो भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा फ्रेंड अगर हम बात करें फिल्म जवान की जवान फिल्म की हम जितनी तारीफे करें कम है क्योंकि फैंस को इस फिल्म का बहुत ज्यादा इंतिजार था और डारेक्टर एटली और साहरु खान फैंस के इरादों पर बिल्कुल खरें उतरे हैं क्योंकि फिल्म की कहानी में कोई कमी नहीं छोड़ी गई थी जो आज orduyens देखना चाहती है जो फैंस देखना चाहते थे जो दर्सक देखना चाहते थे वही फिल्म में हमें दिखाया गया और यही वज़ा रही कि फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर पूरी त की थी तो वहीं फिल्म का worldwide gross collection 139 करोड़ 60 लाक रुपए कर रहा था उसके बाद फिल्म को मिला था चार दिनों का विकेंड तो अपने चार दिनों के विकेंड पर फिल्म जवान ने 286 करोड़ रुपए इंडिया से नेट कमा लिये थे तो वहीं फिल्म का worldwide gross collection 521 करोड़ हो चुका था उसके बाद अगर हम बात करें फिल्म के पूरे 17 दिनों के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो सत्रवे दिन जो फिल्म का कलेक्शन इंडिया के अंदर ओफिसली कलेक्शन था वह 12 करोड़ 25 लाक रुपए का रहा था तो फिल्म ने अपने पहले 17 दिनों में 545 करो 24 करोड़ रुपए और कुल मिलाकर पूरे वल्ड में अपने पहले 17 दिनों में ओफिसली फिल्म जवान ने 980 करोड़ रुपए कर लिये थे 16 करोड़ रुपए जवान फिल्म नेट कर रही है तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइट ग्रोस कलेक्शन है वह 1018 करोड़ रुपए का आकड़ा पार कर रहा है और यह अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है बहुत बड़े नंबर है यह ज्यादे तर फिल्में ऐ दिरूर बताएगा